नमस्कार दोस्तों मैं ओनिर्वान आज CXY धामा का चनल पे एक नया एक्स्परिमेंट लेके आ गया हूँ तो यह क्या है फ्रीज है तो फ्रीज के अंदर क्या होता है बरब बनता है तो आज आप लोगों को मैं जो एक्स्परिमेंट करके दिखाने वाला हूँ बीना फ्रीज के सारे से मैं बरब बनाऊंगा और आइस बनने का कोशिज करूँगा आइस क्रीम बनने का कोशिज करूँगा आप लोगों को दिखाने वाला हूँ तो वीडियो शुरू करने से पहले हर बार जो बात आप लोगों को बोलता हूँ चनल पे नया हो तो प्लीज CXOI धामा का चनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो पुरा सुरू से एंड तक देखिएगा अगर अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करेगा और आप लोग दोस्तों एक चीज भूल जते हो सेर करना प्लीज इस वीडियो को सेर कर देना तो जबात ना करके चलेएटे हैं वीडियो के अंदर तो दोस्तों बर्ब बनाने के ले लिए मैंने लेलिया हूं एक डीस काटवा और लेलिया हूं एक काँच का ग्लास और ले लिय known पाने बतल है और यह ले लिया हूं अभ 작업 जानते ही होंगे यह बाच्चों का ड्राइपर होता है तो इससे भी बनेगा आइस बर्ब कुछिस करूंगा आइस क्रीम बनाने के लिए तो चलिए देख लेते हैं यह कैसे होता है इसके अंदर क्या है इसके अंदर जो बर्ब बना देता है इसको चलिए देख लेते हैं तो पहले क्या करूंगा इस डिस्क के अंदर मैं इसको काट लूँगा तो चलिए यह में मॉलिक्यूल्स जो है इसके अंदर जो पाउडर है मैं उसको निकल लिया और इसके अंदर दे देता हूँ देख लिजिए इसके अंदर नहीं देता हूँ तो अभी मैं क्या करूंगा इसके अंदर पानी डालूंगा देख लिजिए दोस्तो कि देख लीजिए देख लीजिए कैसे बरब बन गया देख लीजिए कैसे बरब बन गया तो दोस्तो इसको मैं एक डिस्क के अंदर डालूंगा तो देख लीजिए देख लीजिए देखिए ओ माई गॉड कैसे बरब बन गया देख लीजिए बरब बन गया देख लीजिए एक दम बरब बन गया तो मैं क्या करूंगा अभी इसके अंदर ये पूरा डाल दूंगा पूरा डाल दिया अभी थोड़ा थोड़ा करके पानी आड़ करूंगा देख लीजिए ये भी जम गया तो और भी मैं पानी आड़ करता हूं देख लीजिए जम गया और भी पानी आड़ करता हूं देख लीजिए कैसे बरब बन गया देख लीजिए अब देख पा रहा है कैसे बरब बन गया तो मैं इसको बरब को यहां पर डाल रहा हूं देख लीजिए ओ माई गॉड देख लीजिए बरब गिर रहा है बरब बन गया देख लीजिए यह बिलकुल ठंडा नहीं है यह नॉर्माल वाटर जैसा ही ठंड होता है अब गॉड क्या बरब बन गया देख लीजिए बीना फ्रीज से बरब बन गया तो दोस्तो इसका पीछ साइंस क्या है तो यह जो बेबी ड्राइपर जो होता है यह बेबी ड्राइपर के अंदर जो पाउडर होता है जो मैं आप लोगों कोई निकल के दिखाया हूं उसका नाम है सोडियाम पॉली एग्रेलाइट ये sodium poly agrilite कोई भी पानी जैसा कुछ भी तरल को ये absorb कर लेता है तो इसलिए इसके अंदर ये इस्तेमाल करते है तो ये क्या होता है जब पानी के अंदर आता है पानी के पास आता है तो ये बरफिला चीज बांजाता है ये जम जाता है असल में ये बरफ नहीं है ये कोई खाने का चीज नहीं है कोई खाने का बरफ नहीं है और ठंड में नहीं होता है ये बरफ जैसा दिखने में लगता है बहुत मैजिसियन ये sodium poly agrilite यूज करते है ये पानी वाला जो मैजिक होता है इसके अंदर पहले से ढाल देता है और क्या करता है उसके बाद पानी डलता है और लोगों को दिखाता है कि पानी जम गया है बरफ बन गया है और इसके अंदर देखिए तो मैंने जाबेते ऐसा कर रहा हूँ तो ये नहीं गिर रहा है तो ऐसे करके magic भी दिखाता है कोई-कोई magic तो ये है poly agrilite का magic तो वीडियो कैसा लगा अब लोग जरूर कॉमेंट करके बताईएगा आज का वीडियो यहां तक नेक्स टाइम एक निया वीडियो लेके मैं उनिरवान फिर CX वैदामा का चानल पर आओंगा तब तक चलते हैं नमस्कार